हेलो फ्रेंड्स, वेलकम है आप सभी का हमारे इस वीडियो में। तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो जो है बहुत ही यूजफुल और हेल्पफुल होने वाला है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं कंबल को क्लीन कर रही हूँ जो कि विदाउट वॉश किए हुए। तो बस इसी तरह मैं किस तरह से क्लीन कर रही हूँ चलिए आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। और मेरे पास ना मशीन है नहीं और कंबल जो है काफ़ी ज़्यादा भारी है और ऐसे में मैं एक बार ना धुल के रख दी थी, उस बार जब ठंडी ख़त्म हो गई थी, ठंडी का सीज़न, तो मैं धुल के रखी हुई थी। बट फिर भी होता है ना, रखने के बाद गंदा हो जाता है, तो बस मैं वही क्लीन करने जा रही हूँ। हल्का फुल्का गंदा है तो चलिए आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ।
तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं पानी ली हूँ जो कि एक लीटर के लगभग है, उससे थोड़ा सा ज़्यादा ही होगा। और यहाँ पे मैं ली हूँ इजी, तो इसी से मैं साफ़ करूँगी। तो चलिए यहाँ पे मैं डाल दे रही हूँ। तो यहाँ पे मैं दो चम्मच के लगभग डाल रही हूँ, क्योंकि कंबल बड़ा है तो मुझे ज़्यादा ही चाहिए। और डालने के बाद मैं इसको अच्छे से मिला लूँगी। तो चलिए फ्रेंड्स, इसको मिला लेते हैं हम अच्छे से, ताकि पानी में पूरा पूरी तरह से घुल जाए। तो अच्छा खासा घुल चुका है पानी में पूरा। मैंने यहाँ पे अपनी हंकी ली हूँ जो कि काफ़ी सॉफ्ट है। तो कंबल जो है सॉफ्ट है तो मुझे सॉफ्ट ही चाहिए, तो मेरे लिए ये बेस्ट था। एक था और, लेकिन वो ज़्यादा बड़ा था तो मेरे हाथ में नहीं आता, तो बस इसी से मैं करूँगी। तो किस तरह से मैं अपने कंबल को क्लीन करूँगी चलिए आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ।
तो फ्रेंड्स, इस तरह से पानी में हमें अपने तौलियों को भिगोना है और भिगोने के बाद इसको हमें अच्छे से पानी को निचोड़ लेना है। तो ये देखिए, अच्छे से मैंने यहाँ पे पानी को निचोड़ लिया हुआ है। तो इस तरीके से यहाँ पे मैंने कंबल को फैला लिया हुआ है। तो इस तौलियों की हेल्प से हम इस तरह से क्लीन कर लेंगे। तो आप लोग देख सकते हैं फ्रेंड्स, काफ़ी ज़्यादा क्लीन हो रहा है। तो इस तरीके से हम तौलियों को इसमें डालते जाएंगे और कंबल को पोंछते जाएंगे। तो फ्रेंड्स, आप लोग देख सकते हैं पानी कितना ज़्यादा गंदा हो गया है और हमारा जो कंबल की गंदगी है सारे के सारे इस पानी में आ जा रहे हैं। तो आप फ्रेंड्स देख सकते हैं कितना ज़्यादा जो है कंबल से गंदगी जो है निकल रहा है। ये देखिए तौली में आप लोग देख सकते हैं। तो इस तरह से फ्रेंड्स हम सारे कंबल को अच्छे से क्लीन कर लेंगे। तो चलिए कर लेते हैं, उसके बाद आप लोगों को दिखाते हैं।
तो फ्रेंड्स आप लोग देख सकते हैं, ये देखिए कितना ज़्यादा कंबल जो है गंदा हो चुका था। तो इस तरीके से मैं क्लीन कर लूँगी। और तो फ्रेंड्स इस तरीके से मैं देखें क्लीन कर ली हूँ अच्छे से कंबल को। और अब मैं सूखने के लिए यहाँ पे ना चालू कर दूँगी फ़ैन। वैसे तो मेरे खिड़की से जो है धूप आ रही है तो मैं धूप भी दिखा सकती हूँ, बट जिनके लिए प्रॉब्लम है, धूप नहीं अवेलेबल है, उनके पास धूप नहीं मिल सकता है, तो वो टेंशन ना ले, वो बिना मशीन का भी अपना कंबल को अच्छे से सुखा सकते हैं। तो आप इस तरह से क्लीन करने के बाद आप इसको फैला लीजिए और फैलाने के बाद फ़ैन जो है चालू कर दीजिए। तो बस फ्रेंड्स यहाँ पे मेरी कंबल जो है अच्छी खासी साफ़ हो गई है और मैं इस तरह से इसको यहाँ पे फैला दी हूँ और फ़ैन चला दी हूँ। तो हमारा जो कंबल है सूख जाएगा बिना धोए हुए और बिना मशीन का ही हम कंबल को क्लीन कर सकते हैं। और आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कितनी सारी गंदगी है जो कंबल में थी, सारे के सारे निकल चुके हैं। पानी कितना ज़्यादा गंदा हो गया है। तो उम्मीद करती हूँ फ्रेंड्स आप लोगों को मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। इस तरह से मैं वीडियो लाती रहूँगी। सो मिलते हैं बाद में, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।